दोस्तों, income tax portal पे assessment year 21-22 की income tax की return की rectification allow कर दी गई है, इसके लिए facility को enable कर दिया गया है दोस्तों, यदि किसी taxpayer की income tax की return process हो चुकी है, और उसे लगता है कि उसमें कोई गलती हो गई है तो उस case में उसे rectify करवा सकता है, इसके लिए facility को portal पे enable किया गया है आपको income tax portal पे login करना है, service time में जाना है, rectification में जाना है और उसके बाद new request में click करना है यहाँ पे आपको assessment year चूज करना है, जैसे के assessment year 21-22 और नीचे continue बटन पे प्रेस करना है तो यदि आपकी return process हो चुकी है, उसके बाद जो latest communication reference नमबर होगा वो automatically portal के दोरा pick up कर लिया जाएगा, यहाँ पे आप return को reprocess करवा सकते है माल लिजिए CPC Bangalore के दोरा जो आपकी return process की गई है, उसमें आपका TDS या advanced tax consider नहीं किया है तो आप reprocess के button पे press कर सकते हैं, या फिर यदि आप return data correction करना चाहते हैं तो यहाँ पे return data correction offline के लिए facility enable की गई है, आप यहाँ पे click करके इसे upload कर सकते हैं लेकिन आपके ensure करना है कि जब आप correction कर रहे हों तो आप कोई नया source income का additional deductions है वो declare नहीं कर सकते हैं आप उन सभी order की rectification के लिए apply कर सकते हैं जो कि CPC यानि कि Center Processing Center Bangalore के दोरा process की गई हैं लेकिन यदि tax credit में isolated है तो आप उसकी rectification अभी नहीं कर पाएंगे उमीद करते हैं दोस्तों आपके लिए news useful रही होगी कि पहलाई कीजिए और share कीजिए ताकि सभी लोगों तके जानकार यह पहुंच पाएं और वो income tax की compliance कर पाएं regulate GST और tax update के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें Friends आप TDS, income tax, GST और accounting software audit rail के साथ compliance असानी से कर सकते हैं इन software के demo देखने के लिए आप हमें mobile number के साथ email कर दीजिए taxil.gmail.com पर आप हमें टेलिग्रेम एप, CS of Basing taxil पर जॉइन कर सकते हैं थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें आप